अस्सलाम वालेकुम आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Tamate Gosht Ka Sherwa बनाने की रेसिपी। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम हड्डी वाला गोश्त, ये है 500 ग्राम गोश्त। इसको हम गलाने के लिए प्रेशर कुकर में ऐड कर लेंगे। टमाटर लेंगे छः मीडियम साइज़ के, बारीक कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे और दो मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे, दो टेबलस्पून आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून नमक लेंगे। तो मिर्च नमक जो है आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर ले सकते हैं। कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल भी जो है आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से, ये सालन के लिए कितना लगता है उसके हिसाब से ऐड कर ले सकते हैं। एक गिलास पानी ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाने के बाद में फ्लेम ऑन करेंगे और जब सीटी इसमें आना शुरू हो जाएगी, हम छः सीटी देकर ये पका लेंगे। और जब छः सीटी हो जाएंगे हम फ्लेम ऑफ करेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। और इसके बाद में हम फिर से फ्लेम ऑन करेंगे और टमाटर गोश्त को अच्छे से भून लेंगे। पहले टमाटर और प्याज अच्छे से पेस्ट की तरह हो जाना, दो से तीन मिनट के लिए मीडियम हीट पे भून लेंगे। ये देखिए अब ये अच्छे से भुने गया। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ कोतमीर और हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। दो से तीन स्लिट की हुई हरी मिर्च ऐड कर लेना है। पानी ऐड कर लेंगे। अब इसमें डेढ़ गिलास पानी लेंगे हम और इसके बाद में अब ये मीडियम हीट पे पका लेंगे दस से बारह मिनट के लिए। क्विक और आसान रेसिपी है तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। और दस से बारह मिनट तक इसको अच्छे से पका लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको सर्व कर सकते फुल्के या फिर रोटी के साथ में, जैसे आप लोग चाहें। तो ये देखिए Tamate Gosht Ka Sherwa अब बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो ज़रूर ट्राई करिए रेसिपी को। रेसिपी देखने के बाद में अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।